भूल कर भी पानी ना पिएं अगर इन सात चीज़ों में से कोई भी चीज़ आपने खाई हो। जी हाँ दोस्तों, यही है हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि पानी पीना हमारी बॉडी के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। हर व्यक्ति को दिन भर में कम से कम छः से दस गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए, नहीं तो कम से कम छः गिलास पानी तो पीना ही चाहिए। बाकी आप जितना भी पानी पी सके, आराम से पी सके, उतना तो पीना ही चाहिए। दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर व्यक्ति के शरीर को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि सभी लोगों के शरीर को एक ही मात्रा में पानी की ज़रूरत पड़े, सबको अलग-अलग मात्रा में पानी की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुल मिला के सात ऐसी चीज़ों के बारे में जिसको अगर आपने खाया है उसके तुरंत बाद अगर आप पानी पीते हैं तो ये चीज़ें पेट में आपके लिए गड़बड़ी कर सकती हैं और इनसे कुछ नुकसान हो सकते हैं। तो ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर आता है भुना हुआ चना। जी हाँ, भुने हुए चने खाने के बाद या चने की चाट खाने के बाद पानी पीने से आपको पेट दर्द हो सकता है। चने पचाने के लिए हमारे शरीर को जठराग्नि की ज़रूरत होती है। जब पानी पीने से यह अग्नि शांत हो जाती है तो पेट में पहुंचे हुए ये भुने चने ठीक तरीके से डाइजेस्ट नहीं हो पाते और उनका पाचन डिस्टर्ब हो जाता है, तो पेट दर्द की समस्या आपको देखने को मिलती है। इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें। दोस्तों, दूसरी चीज़ है अमरूद। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों नमक मिर्ची लगाकर अमरूद खाने का आनंद तो आपने ज़रूर लिया होगा। और अगर ख़ास तौर पर बात करें सर्दियों की, तो सर्दियों में धूप में बैठकर नमक मिर्ची के साथ अमरूद खाया जाए तो स्वाद उसका और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो दोस्तों, इस सब के बाद क्या होता है कि पानी पीने की इच्छा हमें बहुत ज़्यादा होने लगती है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि अमरूद खाने के बाद पानी पीने से पेट में गैस की समस्या आपको हो सकती है या फिर कुछ ही देर बाद आपको बहुत ज़्यादा तेज़ पेट दर्द भी हो सकता है। अब ऐसा क्यों होता है दोस्तों? ऐसा होता है अमरूद के अंदर जो बीज होते हैं ना, उसके कारण। आप अमरूद का पूरा लाभ लेने के लिए उसे बीजों के साथ खाते हैं, लेकिन जब अमरूद खाने के बाद पानी पी लिया जाता है ना तुरंत, तो यह बीज पचने में दिक्कत पैदा करने लगते हैं और इसी का नतीजा होता है कि पेट दर्द जैसी समस्या आपके सामने आ सकती है। दोस्तों, तीसरी चीज़ है आइसक्रीम। आइसक्रीम खाने के बाद कभी भी पानी पीना नहीं चाहिए और अक्सर आइसक्रीम खाने के बाद ही पानी पीने का मन करता है, लेकिन ऐसा करते ही आपके गले में खराश की समस्या आपको हो सकती है या फिर दांतों में सेंसेशन की समस्या आपको हो सकती है। इनसे बचने के लिए आइसक्रीम खाने के कम से कम 10 मिनट बाद तक तो बिल्कुल भी पानी का सेवन ना करें। 10 मिनट बाद भले ही पानी पी लें।
अगली चीज़ आती है चाय। जी हाँ दोस्तों, चाय हो या फिर कॉफ़ी, इनको पीने के बाद अक्सर पानी पीने की इच्छा हो जाती है। ऐसा जीभ पर मौजूद टेस्ट बड्स के कारण होता है, जो लगातार गर्म लिक्विड का सेवन करने के बाद आपको प्रेरित करते हैं आपके दिमाग को कि इसको शीतलता चाहिए। यानी कि हमने गर्म सेवन किया ना, तो उसके बाद हमारे जीभ जो होती है वो हमारे ब्रेन को संकेत देती है कि कुछ ठंडा उसे चाहिए, और इसी के कारण हमें पानी पीने का मन करता है और हम पानी पी लेते हैं। लेकिन चाय या कॉफ़ी पीने के बाद कम से कम 20 से 25 मिनट तक पानी का सेवन नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपका पेट खराब हो सकता है, पाचन तंत्र धीमा हो सकता है और पाचन तंत्र के धीमा होने से पेट में भारीपन की समस्या आपको हो सकती है, या फिर ये भी हो सकता है कि आपको स्टूल ठीक से ना हो। दोस्तों अगली चीज़ है फल। दोस्तों कुछ फल जैसे कि केला, चीकू, नाशपाती, सेब, बनाना, ये सब जो फल है ना, इनको खाने के तुरंत बाद पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि ज़्यादातर फलों में शुगर कंटेंट होता है और साइट्रिक एसिड होता है। दोस्तों मीठे फल खाते ही पानी पीने से आपको अपच, खांसी या आपका शुगर लेवल बढ़ने की समस्या आपको हो सकती है, जबकि खट्टे फल खाने के बाद तुरंत बाद पानी पीने से गले में आपको खराश और गले में दर्द जैसी समस्या आपको हो सकती है। इसीलिए इस टाइप के जो फल हमने आपको बताए हैं, आपको इस इन फलों को खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। हाँ, एक बात है कि आंवला खाने के बाद आप पानी पी सकते हैं, लेकिन ये भी जान लें कि आंवला फल और सब्जियाँ दोनों के रूप में आता है। आंवला खट्टा नहीं होता है, बल्कि इसका स्वाद कसेला होता है। आंवले के बीज को नहीं खाया जाता और इसके गूदे में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। इसके साथ ही यह औषधीय गुणों से भरपूर एक औषधि भी मानी जाती है। दोस्तों अगली चीज़ आती है मूंगफली। जी हाँ, मूंगफली की तासीर गर्म होती है, यह आप सभी को पता है। यह स्वाद में हल्की मीठी लेकिन नेचुरल तरीके से अगर देखा जाए तो शुष्क होती है। इसी कारण मूंगफली खाने के बाद पानी पीने का मन करता है, क्योंकि मूंगफली खाने के बाद मुंह सूखा सूखा सा महसूस होता है। लेकिन मूंगफली खाने के तुरंत बाद आपको पानी अगर आप पी लेंगे तो आपको खांसी हो सकती है। ऐसा विरोधी प्रकृति के कारण होता है, नेगेटिव इफेक्ट के कारण होता है, क्योंकि पानी ठंडा होता है और मूंगफली गर्म, तो ये दोनों चीज़ें आपस में रिएक्ट करती है। इसी वजह से कहा जाता है कि मूंगफली खाने के तुरंत बाद भी पानी नहीं पीना चाहिए और कम से कम 20 मिनट तक पानी नहीं पीना चाहिए। अगली चीज़ आती है कुछ प्रकार के स्वीट्स और डोनट्स। जी हाँ दोस्तों, कोई भी मिठाई या मैदा से बना शुगर युक्त जो खाना होता है उसको तुरंत खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि पानी शरीर में शुगर की मात्रा को सोखने को बढ़ावा देता है। आप इसे अमेरिका में हुए एक शोध के उदाहरण से समझ सकते हैं। देखिए, अमेरिकी वैज्ञानिकों ने शरीर में शुगर के प्रभाव के अपने एक शोध में पाया था कि एक डोनट खाने के बाद अगर पानी पी लिया जाए तो यह शरीर में शुगर की मात्रा को इतना ज़्यादा बढ़ा देता है जितनी शुगर शरीर को एक साथ दो डोनट खाने से भी नहीं मिलती। तो ये इफ़ेक्ट करता है। ऐसा पानी और शुगर के घटकों के मिलने के कारण होता है, ऐसा वो बताते हैं। तो इसी वजह से कहा जाता है कि ये जो मीठे टाइप के जितने भी डोनट्स वगैरह होते हैं उसके बाद तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। दोस्तों देखा आपने, ये थी कुल मिला के वो चीज़ें जिनको खाने के बाद तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे कि बिल्कुल भी पानी नहीं पीना चाहिए, हाँ, लेकिन 20 से 25 मिनट के गैप के बाद पानी पीते हैं तो कोई खतरा नहीं होता, लेकिन हाथों हाथ अगर पानी पी लेते हैं तो ये ये नुकसान आपको हो सकते हैं। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की एक और जानकारी आप सभी लोगों के लिए जो होती है यहीं ख़त्म। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। धन्यवाद दोस्तों।